वाही गुरु जी का खालसा, वाही गुरु जी की फते, गुरु मुख प्यारेों आप जी सारी चड़ती कलावच होगे उमीद कर दे हो, गुरु सहिप जी दी चर्मा चरदास कर दे हो, महराज आप जी नूँ मेशा चड़ती कलावच रखन, गुर्मुक प्यारेो आप जी नू अचन चेद एकदम मैसिज गीता की आओ वाई गुरुजी अपनाम जपिए क्योंकि जेड़ा शाम वाला सेशन होंता है वो तक्रीबन पांच वजे तो बाद 6 वजे साथे 6 साथ वजे होंदा सी वाई गुरुजी पर आज जा आप जी नू अचन चेद सद्धा देन दा वाई गुरुजी रीजन एही सी गुरु साइब जी ने समा बक्षिया आप जी नू अग्गे दस्यासी बेंती कित्ती सी कि वाई गुरुजी जदो महाराज कोई भी सेवा बक्ष देने ता जदो वाई गुरुजी ट्र परमारज तर्स करें समझ रूर बाक्षिदें विटैलिक राम ते जो आप सारे गुर्मुक अपने अपने करांच बैठी संगत वी नाम जपलेंदी है सब गुर्मुक नाम जपलेंदी है ते बड़ा वाईगरुजी चंग है ते सा डेली बड़ी किरपा वली गल्ले भी मारे ने तर्स कीता उन वाईगरुजी आज जापा आप जी एक विचार खना चाने या एक गुर्मुक ने एक पंगती पे जी भी एनते ते तुसे विचार करो आज संगत देवेजी जे वाईगरुजी समा थोड़ा कट हुंदा ते शायद आज नी ते कल कर दे पर गुरुसाय जी ने समा भी विचार नो सर्वन करिए गुर्मुक केंदे भी एक स्पंक्ती ते तुसे विचार कर देओ यह बहुत जुरूरी है क्योंकि उनना नो एदे विच वाईगरुजी थोड़ी कंफ्यूजन होई पढ़के जमें गुरुबानी चे मारे ने जिकर किता हुकम किता अब मन उलट स जो सानू पता विसनातन पाई साब केंदे वीर जी केंदे विसनातन दा जो शव्ददार तमेनू पता कि ओही एजा कोशोर कहरे ने मारा जेते उनन वाईगरुजी जदों साध्डा मान तमों गुणते हुन्दा है उस समय सानू मनमुख ते साकत केंदे एना पसार्यानों पता कि जदों मान तमों गुणी च विचर्या हुन्दा वाईगरुजी ओदोसी मनमुख वस्ता चुन्या साकत केहा जान्दा क्योंकि साधी बोल्ली वेचे मिठास नहीं हुन्दी आते चलन फिरन ते बैठन उठन वेचे इनसानना वाले गोण नहीं हुन्दे जेस करके सा पंजा ने दूप्ता ने जो माया दा पसारा पसारया हुन्दा है उस वलते आण हुन्दा है जदोसी मनमुख वस्ता चुन्या मारईताही सानों गमगरने पांच च दूठ चितवे विकारा माया मों का ए पसारा साधा मो माया नड़ प्यार पैन करके असी प्रेत रूप हो ऐसी परेत तो आदमी बन जाने है फिर जड़ोंसी सतों गुंड़ते आजने ना टा केंदे है की संत मारगते चाल पई है जान के एक लिवदा रस्ता प्यारता रस्ता जिस वेच तुरना फिरना उठना बेना वाई गुरुजी विहार जड़ है वदिया अते बोलन विच में ठास आ जन्दी है जदों सी विचारा तो रहत हो जन्नेया ता अनहद लाके विच प्रवेश हो जन्नेया ता केंदे हन किया देवते हन प्रेत तो मानस ते फिर देवते बन गे गुर्बाणी विच मारज सानु खुकम का रहान जिन मानस ते देवते किये करतन लागी वार उन देव लोग विच रैन वाले जीवा देव मान विच चाह होंदा है क्योंकि एथों एक स्टेज परम्हांस बनन दी रह जान दी जे सस्थान तो चले सी ओथे वापस मुड़ना होंदा है जो दो वापस मुड़ पेंदे हां तो उसनु सनातन केंदे हां जिवें एक सनातन तरम है पर उन आनू पता नहीं कि सनातन तो की पाग है आरिया समाजी हन वाई गुरुजी जो इराग ते अफगानी स्थान विच्चों इद्र आए उन नू सनातनी केहा जानदा है कि इन दतरम सनातन है गुरुमत वेच दस्या है कि जित्तों सी सफरते चले होए हां जो दो वापस फेर सी साचनु मेले लेंदे हां स्थान कि अे सनातन स्थान ते आये हन ये जिए जिविवने हें जो दो आपस न धारते पहुंच दे हां जिथे आं सी चलेसी जदों सी अभियास कर दे हाना वाईकरू जी ता मान सोन विच शब्द द्वारा मर के जानदा है एस दे पंजे संगे साथी जड़े हान उसाथ शर्जन दे हान ते निर्मल हो जानदा है फिर एसाचनू मेले लेंदा है देव लोग तो बाद असी परमहंस बनना होंदा है जदों असी सचे मेल विच प्रवेश होंदे हां ताय वस्था बनेगी ही बनेगी ऐसले ही मन प्रेत तो सफर करके अग्गे चलता है इस मारक ते मानदा ते आन रखना होंदा है क्योंकि ये किसे भी सामें वापस मुड़ सकता है ऐसले ही असी बड़ी मेनत करके दस्वें द्वार तक पहुंचना होंदा है वाईगरू जी माननों इस मारक ते चलते हैं हदायत कीती है कि मनमुखा दा सांग नहीं करना आप जी नो वाईगरू जी तकरीबन हर सेशन दे विचे बेंती करते है संगत दे विच भी बेंती करते है कि मनमुखा दा सांग ना करे हो वाईगरू जी ता कि वापस ना मुड़ा वी क्योंकि वाईगरू जी रस्ता है ता लंबई ही है जोदो सी चाल पाई फिर अद विचकार के ते यसी फिर मुड़े हो ये मनमुखांदा संग करन करके वाई गरुजी फिर मुड़ावांगे यसी फिर अप उत्ते ही दल दल चफास जावांगे एथो तक दास दिता है मारजने की जिथे वी साकत देखो उस तो इन्नी दूर पाज़ जावो जित्थे तो अनुस दी वाज भी न सुन मारज कहने दे कबीर साकत संग न कीजिये दूर जाई ये पाग दूर पजिये जेड़े मनमुखने न वाई ग्रुजी उनन तो दूर पजिये वाई ग्रुजी अग्गे मनमुख दिया वी कैटेगरिया हो दिया हम एक मनमुख तो आनू सुनना चाउंदा है उस दे अंदर थोड़ा बहुत प्यार है कि मैं वापस मोड़ना ता चाउंदा है जे ओ संगत विच आ जानदा है विचार सुनदा है ता वाई ग्रुजी टिपनी करण जहों में विच आया ते जहां वाई ग्रुजी बैस करे फिर उस दे नाड़ विचार करण दी बजाए चुप करके रहे उन्हें सुनननी नहीं थोड़ी उन्हें सिरफ आपनी चाड़ दी है ना मारे निस्टपस्ट केह दिता है सलाम जबाब दोवे करे ज़रूरत पहिए कि खेल जड़ा ओखे डण दी तीजी गाल उसने आखी की जदो में वाईगरुजी फेल्ड वेच जान दा हां ता लोका नों बहुत दुखी होए देख दा हां फिर जे उसने लोका नों दुखी करना है ता खेल क्यों बना है उन्हा नों पुछिया कि पर बाणी ते विशवाश भी नहीं होना उन्हाने आख्या उसने फिर वाईगरुजी जदो गल शुरू किती वाईगरुजी दास ने जड़तर कशीला दा लिटरेचर पड़े होया है उन्हा आख्या कि तुसी दसो गुरुगोमी सिंग जी ने औरंग जेवनों तलवार न मारेया के बाणी ना पाव जेहे जीव भी आजान देहान जिनना नू बिल्कुल कोई विशवाश ही नहीं होंदा उन्हा दूजा लिटरेचर जागा पड़े होंदा है कि ओसमारग ते नहीं चलना चाओं देख्या कि गुरु नानक देवजी सब तो वटे तरक शीलसान उन नहीं चलाई उन्हा उसनों जफर ना मलेक के शब्द दी चोट मारी सी वाई गरुजी जो की उसनों एन्नी गैरी वजजी की विण के लागई इस तरह बहुत सारे जीव नास्तिक ख्याल देहुंदे हान जिननी देर जीव संगत वेच नहीं होंदे उसनों पेती नहीं जड़े है वाई गरुजी ते मुंसर है उसनों दस्या कि जिवें तुसी अपनी मादा किहा मंदे होई अपने पिता नों पिता मंदे हो जे माते विशवाश है ते जिद्दर उसने शारा कर दिता कि यह तेरा पिता है तुसी मानलव होगे पर जे मा विशवाश माते ही गैलबी लेना है त्यां दी वस्था विचे जदो उसी अंतर्गत जाना है तथ त्यांन नीजपात ते लगावना है वाईगुरु जी जदो उसी बार देख देहां था निरंकार ते त्यान लगावना हुनता है मारज हुकम करदेहन निरंकार में अकार समावे अकल कला सच साच टिकावे सो नर गरब जोन नहीं आवे वाईगरुजी एस तरह से निरंकार रूप हो जाने हा मन जागन ते त्यान दी वस्था विच जानदा है जदो मन जाग जानदा है ता शद द्वारा अपनी देश चली जानदा है जे मन त्रेगन विच सुत्ता होया है ता अपनी देश ता चला जानदा है मालक इसनू कड लेंदा है पर उत्थे इसनू सुपना होंदा है ते सुपना देखदा है सुपने तो पावे संसार ना संपर करेंदा है दा कर जाके वी वापस संसार वीच आमुडदा है साच खांड तक जान ता जड़ा रस्ता उत्थे ता जान दा है पर जुड़या किती एत्थे मालक ता कटद है हर एक नू कड़दा है क्यूंकि सब नू ब्राबर प्यार है माराईदा मनमुख दो के संदे सुपने देखदा है ते गुर्मुख अन दिन जागदा है मारज गुर्बानी वेज फर्माऊंदे हान जो जाके से उपरे सुत्ते गए मुहाई असी त्रैगुणा तो उपर उठ जान दे हा जागण तो बाद असी शब्द आसरा लेके चल दे हा मनमुख उन शब्द दी पच्छान नहीं होंदी मनमुख त्रैगुणा विज सुत्ता होंदा है वाई गुरुजी मनमुख कारजान ते जाग के जो देखदा है अग्यानता विच उसनों सुपना केंदा है मन जागण ते सानों सुपना नहीं होंदा जे आप वाई गुरुजी गुरुमुख बले रस्ते ते चलांगी न असी शब्द द्वारा अपने कार जाना है गुरुमुख हन दिन जाग दे हान मन मुख घ्यानता विच कार जाना है ते उसे तरह वापस आ जाना है उसस बारे फरमाऊन दे हान सोमे करक का पाउना जियो आया तेओ जाए इस तरह मनमुख करवी जानता है पर पेती नहीं उसमें उस तरह वापस आ जाएगा गुर्मुक एद्र वी ते ओत्र विजागरत वस्ता विच रेंदे हैं असी त्रेगुना तो उपर उठके सचे शब्द दी पेचान करके अपने कार आउना जाना बनाउना हुनदा है वैगरुजी जदो सी विचार मार लेंदे हैं ता दुर्मत दी अगण तो उपर उठके संसार सागर ते पावसागर तर जान दे हैं ऐसले ही मार लेंदे हैं कि सानू कोई ऐसी जुगती दसो जिस नाल साड़ा पगती वालमान जुड़े असी साचवल देख देखे साच दी सेवा ते नामनों सुन सुन के शब्द गुरु दी सेवा करनी हुन दी हैं तो मार लेंदे हैं सब्द सत सत प्रभ बगता सुर्त सत सत जस सुनता फिर सत गुरु दी सेवा नजरा दुआरा करनी हुन दी हैं नदरी सत गुर सेवी है नदरी सेवा होए नदरी एमन वस आवै नदरी मान निरमल होए पाव वैगरु जी नजरा नाल देख देखे ते कन्ना नाल सुन सुन के उस दी सेवा करनी हुंदी है असी साचनाल प्यार पाउना है मनमुखनों ना साचनाल ते ना शब्द गुरुनाल प्यार हुंदा है क्योंकि ओ ग्यानता विच उस दी गलती नहीं कि ओ वाई गुरुजी समझ नहीं पारे है क्योंकि ओ ग्यानता है जे करसी ए खेल जानन तो ब बच्चा जदो सोन लगदा है तो उसके द्रिष्टी उपरवाल निजपदनों जान दी है उदियां खाँ जड़ियां वाई ग्रुजी आप आगर स्पष्ट वर्ड्जे समझें दी कोशिश करिए कि उदियां खाँ चड़ दी आहान उपरनों ऐसे तरह गुरुमुख दी वी गुर्थी लगी जानती यह ते अख़ा खुली आ रहान दी कि वाई ग्रुजी एक रफी नहीं है कि हमीश्य होंता है कदी-कदी रहा जानती है यह वाई ग्रुजी दारते वाई गुरुजी बैठे हां एसलिए जदो सी त्यान दियां वस्थामा विच जान विले देख्या कि मान सोन विच जान लगा है तर नेतरा दरवाज्या बांध क्योंकि ये बहुत ही नाजू खान वाई गुरुजी नूँ बांध कारके जदो सी निज पाते त्यान ल सारे आप जी कोलेच वाई गुरुजी नाम जपने हो सैद सैद नाम जपने हो शुरू करे हो थोड़ी उच्छी वाज रख्यो वाई गुरुजी बिलकुल कई गुरुमुक्त ना बहुत अंदर अंदर ही वाज रख दे हान उच्छी नहीं बोल दे उच्छी उच्छी उच छीक है वाईग्रु जी कई गुर्मुख विचार करें अंतब्यान मनमुख केंड़ें की राभात ओड़ा बोला दिए जुद्ध कि दूुद्धक क के वरगों जीक्तित से खंड़ानी जी शुद्ध Musimus मन सोन करना जुरूरी है जरूरी है भाइग जुढ़ी गुरुजी तो नाम बंददकिता भी एक जुग दी उन जदो पन नाम जापदे हैं जित्ते ऐसी सेज होनेया स्वात-्सवात Absol Чप Washington रहां होनके उट्धे'll लगता शब्ते अपर चाहीं वाइग्रुजी आपा उस नाम दे द्वारा पसागर नू पार करके और जड़ी खेड़ा होथे पूर्फे ते जेसी स्वास्वास नहीं जपते क्योंकि बहुत गुरमुखा नो लाई वेच देख्या जदो वाईग्रुजी संगत वेच होई दा ते वाईग्रुजी जो मारेने साथी तेलफोल सेवा ऐसे करके लाई होई है कि जद उसी एक्खा खोल के देखना है भी बच्चा कोई ज और गलती दा नहीं कर रहे हैं ता वाईग्रुजी उत्या चीज नोटीस हो जांती है कि कई स्वास्वास नहीं जा परें अंदे गुरमुखा ते वो बस मू भांदूंद है ते उनन लगदे सी बस सोनने होगे सहज होगे ते बस है फिर हो केंदे भी सूर्ती बड़ी सोनी जोड़की साठी तव वाईग्रुजी उनीक सुर्ती जोड़के तुसी पांज़ता पारता कर ले पावसागर भी ता पार करने जिब पावसागरी नहीं पार कीता थे फिर असी किते गए नहीं हाजी ते नहीं माराज भी यह यूकम कर रहे ने कि तो अटी पकती बंदगी शुरू गित्तों हुन्दी है जिते अनहदनाद परगट हुन्दे ने उन्हेस गलनू समझी आपा ता सड़ी बंदगी पगती शुरू हुन्दी है वाईगरुजी उन्नू फर्स्ट स्टेज किया गया है तक गुर्मुख प्यार्यों आप जीने नाम जपके ते स्वास्वास भी जुरूर जपन है कि आप जीनू बेंती तां कर रहे हैं कि वाईगरुजी जित्ते किसे गल्दी कमी लगे ते सड़ा आप जीनू छोटे पैन पर होंदे ना ते फर्ज है कि तानू दुबारा याद कराईए हर वरी ये गल्द चेते कराईए कि आपकोई गल्ती नहीं कर पर खेड बन जान दी ते कई गुरुमुक जदो नाम जपने वाईगरुजी काफी गुरुमुक खांदी विचार सोने कि दिल्दी तड़कन जड़ी तेज हो जन दी है ते वाईगरुजी ओ कोशे गल्त नहीं हो रहे आपने नाल असल देविचे काल ने अपनी खेड खेड नहीं है ठीक है वाईगरुजी उत्तो साथा जिड़ार्ट सिस्टम इन बैलंस होया ओया पांची तत्ता था वह इन बैलंस होन करके जदो उसी नाम जपने आप दिल्दी तड़कन एकदम तेज हो जन दी है पर उते कबराणा नहीं आप की कर सकते हैं आप आप पता की करने इन्हों ठीक के में करने समझो उन गाल जोदो तुसी कले आच बैठके वी नाम जपने तो आप जी थोड़ा से जपने करो पहला आप नाम पर पक्ख कर लो पांची ता तो बैलंस होने शुरू हो जानगे तो आटे दिल्दी तड़कन भी तेज नहीं हो जी फिर तुसी जि तो आटे पांची ता ता जी नाम पर पक्ख करो ते वाइगरू जी वह बैलंस हो जाएगा आओ शुरू करेंगे मारल तर्स करने